हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो neet ug NMC bill से रिलेटेड रहेगी। तो गाइस, सुप्रीम कोर्ट का जो फाइनल डिसीजन है एनएमसी बिल को लेकर वो क्या रहा है वो आज मैं आपको बताने वाली हूँ। एनएमसी बिल जो पास होना था वो 50% सीटों की फ़ीस जो होगी सरकारी फ़ीस के बराबर से रिलेटेड था। तो गाइस मैं आपको बता दूँ, जो प्राइवेट कॉलेजेस जो है उनकी जो फ़ी होती है उनमें 50% सीटों की फ़ीस गवर्नमेंट कॉलेज के इक्विवेलेंट जो लेकर NMC bill pass किए जाने की बात हो रही थी। 2022 में एनएमसी बिल लागू होने की बात हुई थी, लेकिन गाइस 2022 में लागू नहीं हुआ। ठीक है, कुछ स्टेट्स ने बोला था, तीन से चार स्टेट ऐसे थे जिनमें फाइनली जो है कोर्ट के थ्रू भी डिसीजन आ चुका था कि एनएमसी बिल लागू होगा, लेकिन उन पर स्टे लग गई। उसके बाद से जो है एनएमसी बिल लागू नहीं हो पाया 2022 में। अब 2023 में पूरे चांसेज है एनएमसी बिल जो है लागू होने के। तो अगर एनएमसी बिल लागू हो जाता है तो आप लोगों के लिए काफ़ी बेनिफिट वाली बात है। तो अब तक जो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन रहा है एनएमसी बिल को लेकर वो क्या रहा है वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। आगे चलने से पहले गाइस, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आपको neet ug से रिलेटेड की हर टाइप की इन्फॉर्मेशन, चाहे वो neet ug 2023 application form, result, cut off, councelling से रिलेटेड की पल पल की अपडेट आपको इस चैनल के थ्रू प्रोवाइड करवाई जाएगी। अब देखिए गाइज, हम बात करते हैं एनएमसी बिल की, क्योंकि आप सभी को पता है आज के टाइम पे जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है वो है फ़ीस की, कि फ़ीस काफ़ी ज़्यादा इंडिया में ली जा रही है मेडिकल कॉलेजेस की। अगर हम फॉरेन्स की बात करें तो जो स्टूडेंट्स हैं इंडिया को छोड़कर फॉरेन में mbbs की पढ़ाई करने चले जाते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पर फीस कम है कंपेयर देन इंडिया। इसलिए एनएमसी बिल लागू होने की बात हो रही थी कि हमारे जो इंडिया के स्टूडेंट हैं वो इंडिया में ही कर पाए, वो mbbs या मेडिकल की जो पढ़ाई हो वो यही इंडिया से कर पाए, इसलिए एनएमसी बिल लागू होगा गाइस। तो 2023 में ये लागू होने वाला है। तो देख लेते हैं सुप्रीम कोर्ट का क्या डिसीजन आया है एनएमसी बिल को लेकर। मेडिकल शिक्षा, सुप्रीम कोर्ट ने प्राइवेट मेडिकल कॉलेज और डीम्ड यूनिवर्सिटी में 50% सीटों की फीस सरकारी फीस के बराबर रखने के मुद्दे पर एनएमसी की ट्रांसफ़र याचिका पर नोटिस जारी किया। तो नोटिस गाइस आ चुका है, क्या नोटिस आया है वो एक बार देख लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार को राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के फैसले की वैधता को चुनौती देने वाली याचिका पर नोटिस जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि प्राइवेट मेडिकल कॉलेजों और डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ में 50% सीटों की फीस उस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के सरकारी मेडिकल कॉलेजों की फीस के बराबर होनी चाहिए। याचिका से संबंधित राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में सरकारी मेडिकल कॉलेज में नोटिस जारी किया। एनएमसी विभिन्न हाई कोर्ट के समक्ष लंबित सभी समान चुनौतियों को सुप्रीम कोर्ट या किसी एक हाई कोर्ट में स्थानांतरित करने की मांग कर रहा है।
तो जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ और जस्टिस हिमा कोहली के बेंच के समक्ष स्थानांतरण याचिका, मुख्य याचिका और जुड़े मामलों को 4 नवंबर 2022 को सूचीबद्ध किया जाना था। तो अब बात क्या हुई है, 3 फरवरी 2022 को जारी किए गए आक्षे-, आक्षेपित ओ एम में कहा गया कि प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में 50% सीट किसी विशेष राज्य के सरकारी मेडिकल कॉलेजों में शुल्क के बराबर होनी चाहिए। इसके अलावा यह परिकल्पना करता है कि इस तरह के शुल्क ढांचे का लाभ पहले उन उम्मीदवारों को उपलब्ध कराया जाएगा जिन्होंने सरकारी कोटा सीटों का लाभ उठाया है, लेकिन संबंधित मेडिकल कॉलेज डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ की कुल स्वीकृत संख्या के 50% तक सीमित है। पिछले अवसर पर याचिकाकर्ता की ओर से उपस्थित सीनियर एडवोकेट मनिंद्र सिंह ने न्यायालय को अवगत कराया था कि तीन उच्च न्यायालयों, केरल उच्च न्यायालय, मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय और मद्रास उच्च न्यायालय द्वारा विवादित ओ एम पर लगा, आ, रोक लगा दी है। उन्होंने कहा था कि मद्रास उच्च न्यायालय ने वास्तव में लागू अधिसूचना को कानून में खराब पाया और इसे नियामक को वापस भेज दिया। सिंह ने पीठ को सूचित किया कि चूँकि उच्च विद्यालयों ने अपने अपने राज्यों में अधिसूचना के संचालन पर रोक लगा दी है, इसलिए याचिकाकर्ता अखिल भारतीय प्रभाव के लिए सर्वोच्च न्यायालय का दरवाजा खटखटाने के लिए विवश है। बैकग्राउंड में गाइस क्या चल रहा है इस चीज़ को लेकर, A H S I association of health sciences institute की ओर से दायर मुख्य याचिका में कहा गया है कि ए एच एस I द्वारा दायर याचिका सुप्रीम कोर्ट ने विभिन्न फैसलों में बार-बार कहा था कि फीस के निर्धारण की विधि कॉलेज में उपलब्ध सुविधाओं, बुनियादी ढांचे, किए गए निवेश का समय, विस्तार की योजना आदि जैसे विभिन्न दिशा निर्देशों पर विचार करने के अधीन होगी। चूँकि इस माननीय न्यायालय ने प्रत्येक प्राइवेट गैर सरकारी प्राप्त संस्थान को अपने सभी खर्च और छात्रों से उच्च शिक्षा प्रदान करने में उचित सरप्लस लाभ वसूलने का अधिकार दिया है। राज्य या इसकी किसी एजेंसी को इस संबंध में कोई प्रतिबंध या किसी भी तरह का निषेध लगाने में कोई उद्यम करने की कोई अनुमति नहीं है। प्रत्येक संस्थान कॉलेज में भर्ती प्रत्येक छात्र एनआरआई सीटों के अलावा के से उस आधार पर वार्षिक फीस वसूलने का हकदार है। राज्य किसी भी मामले में इस संबंध में हस्तक्षेप नहीं कर सकता है। तो गाइज NMC bill को लेकर जो फाइनल डिसीजन है वो अब तक सुप्रीम कोर्ट के थ्रू नहीं दिया गया है, क्योंकि अब तक जो डिसीजन जो चल रहे थे NMC bill को लेकर वो जो स्टेट्स है, पर्टिकुलर स्टेट सब के हाई कोर्ट में चल रहे थे, सब अपने अपने हाई कोर्ट में केस डाल रखा था और सभी स्टेट अपने अपने स्टेट के ऊपर जो है अलग अलग स्टेट पर अप्लाई लागू करवाना जा, करवाने चाह रहा था, लेकिन उनके ऊपर स्टे लग गई। ठीक है, वो 2022 में आपको क्लियर हो गया।
की स्टे लग चुकी है और अब गाइज ये मामला वहाँ से नहीं सुधरने वाला है। अब सभी स्टेट्स मिलकर जो है सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाने वाले हैं और सुप्रीम कोर्ट का ही फाइनल डिसीजन आएगा NMC bill को लेकर। आफ्टर that जो है NMC bill आपका 2023 में लागू होने की संभावना है, लेकिन फुल एंड फाइनल नहीं बोला जा सकता क्योंकि सुप्रीम कोर्ट पता नहीं कितना डिले कर दे और 2023 के एडमिशन भी गाइस जल्द ही होने होंगे क्योंकि सात मई को 2023 का एग्जाम हो जाएगा और सात मई को एग्जाम होने के बाद तीस जून को इसका रिजल्ट आ जाएगा। ठीक है गाइज, तो ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी। आपकी क्या राय है इस चीज़ में NMC bill को लेकर कि लागू होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, और लागू होता है तो कितनी जो गवर्नमेंट कॉलेजेस है उन सभी की गवर्नमेंट कॉलेजेस की फ़ी भी अलग-अलग होती है, तो किन बेसिस पर जो है फ़ी का निर्धारण होना चाहिए? अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा। तो गाइस जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.